हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी बच्चों। आज हम हरियाणा जीके का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं और वो है Chandigarh का सामान्य ज्ञान। क्योंकि जो Chandigarh है वो हरियाणा जीके में वहाँ से कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं, क्योंकि वो एक यूटी है वैसे तो, लेकिन वो हरियाणा की जो है राजधानी है। तो यहाँ से कई बार क्वेश्चन HSSC में पूछे जाते हैं। ये HSSC के सभी एग्जामों के लिए एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है वो बन जाता है। तो चलिए आज हम Chandigarh के बारे में देखते हैं क्वेश्चन। तो ये देखिए, ये Chandigarh का मैप है और जो Chandigarh है ये हरियाणा से पूर्व दिशा में लगा हुआ है, बाकी ये तीनों दिशाओं से लगा हुआ है जो है पंजाब से। ठीक है, हरियाणा का सिर्फ एक जिला जो है वो Chandigarh को टच करता है, पंचकूला जिला एकमात्र। ये जो है Chandigarh के कुछ साइन हैं, ये ओपन हैंड है, जैसे रोज गार्डन है, ये सब कुछ जो है वहाँ की कुछ फेमस चीज़ें हैं। ये सब सुखना लेक है, ठीक है, जैसे रॉक गार्डन है, ये सब। और चलिए अब Chandigarh के बारे में क्वेश्चंस देखते हैं। Chandigarh की स्थापना कब हुई थी? तो Chandigarh की स्थापना जो हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ बावन में। और Chandigarh को नियोजन करने के लिए जो एक खाका तैयार किया गया था वो किया गया था उन्नीस सौ पचास में। और ये किसने किया था? मे अल्बर्ट मेयर ने। और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बावन में। और इसका जो है वो शिलान्यास किया गया था, कब किया गया था? सात अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। और जो Chandigarh का नाम है ये माता चंडी देवी के नाम पर है, क्योंकि यहाँ पर माता जो चंडी देवी है उनका मंदिर है। Chandigarh का वास्तुकार ली कार्बुजिए। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट पुटअप हो जाते हैं कि Chandigarh का वास्तुकार कौन है, हरियाणा की विधानसभा का वास्तुकार कौन है। ये बहुत इजी है, लेकिन यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन कई काफ़ी बार जो है पूछ लेती है HSSC के द्वारा। यहाँ की राजभाषा अंग्रेजी है। राज्य पक्षी ग्रे हॉर्नबिल है। राज्य पशु ग्रे नेवला है। राज्य पुष्प ढाक का है। राज्य वृक्ष जो है आम का पेड़ है। और नृत्य भंगड़ा और गीता है। अब यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है कि जो हरियाणा के हैं, हरियाणा राज्य के हैं वो अलग हैं, जैसे कि वहाँ की पक्षी पशु पुष्प अलग हैं, लेकिन Chandigarh के जो हैं ये अलग हैं। ये दोनों को में हमें कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों को अलग अलग याद रखने हैं हमें, ठीक है। और Chandigarh को जो है केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा कब मिला था? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, यानी कि जिस दिन हरियाणा का गठन हुआ था उसी दिन Chandigarh को यूटी का दर्जा जो है मिल गया था, क्योंकि हरियाणा चाहता था कि Chandigarh हरियाणा में मिला दिया जाए और पंजाब चाहता था कि Chandigarh को पंजाब में मिला दिया जाए। तो इसलिए इसको ये झगड़ा ख़त्म करने के लिए इसको किसी को भी नहीं दिया गया, ना हरियाणा को ना पंजाब को, और इसको जो है एक यूटी बना दिया गया।
ठीक है, समझ रहे हो? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और इसका क्षेत्रफल कितना है? क्षेत्रफल है इसका 114 वर्ग किलोमीटर, लिंगानुपात है 818 प्रति हजार पुरुषों पे, जनसंख्या घनत्व है नौ हज़ार दो सौ बावन जनसंख्या घनत्व है यहाँ का। और साक्षरता दर यहाँ की 86% है। और यहाँ का जो प्रतीक है वो है एक खुला हाथ, ओपन हैंड। ठीक है, ये देखिए, ये हमने ऊपर इसकी पिक्चर भी देखी थी, ये यहाँ का जो है प्रतीक है, ओपन हैंड की जो हमने पिक्चर देखी थी, ये देखिए, ये जो है ये है यहाँ का प्रतीक है जो। ठीक है, चलिए अब अपने क्वेश्चन पे वापस चलते हैं। कुल गांव कितने हैं Chandigarh में? 24 गांव हैं। कुल जिले एक है, तहसील एक है, नगर एक है। Chandigarh का दिल किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सिटी सेंटर, जो कि Chandigarh के सेक्टर 17 में है। Chandigarh का फेफड़ा कहा जाता है लेजर वैली को। Chandigarh का सिर कैपिटल परिसर जो कि सेक्टर 1 में है। Chandigarh का विसरा कहा जाता है, जो यहाँ का इंडस्ट्रियल एरिया है उसको कहा जाता है। Chandigarh का प्रथम आयुक्त, ये इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो Chandigarh के जो प्रथम आयुक्त थे वो थे एम एस रंधावा, और ये कब बनाए गए थे? 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। ठीक है, और Chandigarh का जो अंतिम आयुक्त है, ये पहले आयुक्त थे और ये अंतिम आयुक्त यहाँ पे पूछे गए हैं, तो ये थे कृष्णा बनर्जी, जो कि 1 जून उन्नीस सौ चौरासी तक रहे थे। यानी कि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से 1 जून उन्नीस सौ चौरासी तक जो Chandigarh में आयुक्त नियुक्त किए जाते थे। उसके बाद ये पद समाप्त कर दिया गया और फिर Chandigarh में यहाँ पर देखो दिया गया है 1 जून उन्नीस सौ चौरासी और 2 जून उन्नीस सौ चौरासी से यहाँ पर प्रशासक का शासन चलने लग गया। प्रशासक जो कि राज्यपाल होता है। और Chandigarh का प्रशासक कौन होता है? जो पंजाब का राज्यपाल होता है वही Chandigarh का प्रशासक जो है ऑटोमेटिकली हो जाता है। ये एक पदेन पद है, यानी जो पंजाब में गवर्नर होगा वही Chandigarh का जो है प्रशासक होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, इनको क्वेश्चनों को अच्छे से करना है, क्योंकि प्रथम आयुक्त भी पूछ सकते हैं, अंतिम आयुक्त भी पूछ सकते हैं, और ये डेट भी पूछी जा सकती है कि ये आयुक्त का पद जो है ये कब तक था और प्रशासक का कब आया। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। Chandigarh का प्रथम प्रशासक या राज्यपाल, देखिए वही वही आ गया है कि भैरव दत्त पांडे, और ये डेट जो मैंने आपको बताई थी 2 जून उन्नीस सौ चौरासी को ये प्रथम प्रशासक है। और फिर यहाँ पे प्रशासक के पद जो है वो स्टार्ट हो गए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Chandigarh का वर्तमान में जो है वो राज्य या प्रशासक कौन है? तो ये है श्री वीपी सिंह बदनौर। और ये कब बने थे? 22 अगस्त 2016 से अब तक है, यही है, ठीक है। Chandigarh के आयुक्त की जो परंपरा है ये कब से कब तक रही थी? देखिए वही क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से 1 जून उन्नीस सौ चौरासी तक, और 2 जून उन्नीस सौ चौरासी से प्रशासक का पद जो है वो आ गया था, ठीक है। नेक्स्ट, Chandigarh का प्रशासक या राज्यपाल के अधीन आया 2 जून। Chandigarh में बोली जाने वाली मुख्य भाषाएं हैं हिंदी और पंजाबी। चंडी और देखो ये हिंदी और पंजाबी मुख्य भाषाएं हैं, लेकिन जो Chandigarh की वो राजभाषा क्या थी? वो थी अंग्रेजी। Chandigarh में कुल लोकसभा की सीटें कितनी हैं? तो लोकसभा की सीटें एक हैं और वहाँ पर वर्तमान में एमपी कौन है? श्रीमती किरण खेर। जानते होंगे आप, ये जो बॉलीवुड में अभिनेता हैं अनुपम खेर, ये उनकी पत्नी है और ये बीजेपी से जो है है, ये जो बीजेपी की सीट है ये उससे ये जीती हुई है, ठीक है। नेक्स्ट है, एशिया में गुलाबों का सर्वाधिक उत्पादन Chandigarh में होता है। प्रसिद्ध झील सुखना लेक, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में और किसके द्वारा की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी ली कार्बूजिए के द्वारा। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल याद रखना क्योंकि सुखना लेक से काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये भी पूछा जाता है कि ये कितने वर्ग किलोमीटर में थी, इसकी स्थापना कब हुई, किसके द्वारा की गई, ठीक है। नेक्स्ट है, जो ये खुला हाथ स्मारक है, ये वही है जिसकी मैंने आपको पिक्चर भी दिखाई थी। इसकी जो स्थापना है Chandigarh में उन्नीस सौ चौंसठ में ली कार्बूजिए के द्वारा की गई। इसकी ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई है इसकी चौदह मीटर और इसका वजन कितना है? इसका वजन है पचास टन, ठीक है। और रॉक गार्डन कहाँ पे है? ये भी Chandigarh में है। रॉक गार्डन जो है इसकी स्थापना की थी पंडित नेकचंद ने। और ये कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है रॉक गार्डन? ये रॉक गार्डन जो है चालीस एकड़ में फैला हुआ है, ठीक है। ओपन एयर थिएटर ये कहाँ पे है? रॉक गार्डन में। एशिया का सबसे बड़ा rose garden Zakir Hussain rose garden ये कहाँ पे है? Chandigarh में। और जो रोज गार्डन है इसकी विशेषता क्या है? इसमें एक हज़ार छः सौ तरह के जो है फूल पाए जाते हैं। अब देखिए एक हज़ार छः सौ कितनी ज़्यादा मात्रा हो जाती है, इतने टाइप के फूल जो है वहाँ पर पाए जाते हैं। और ये जो रोज गार्डन है ये तीस एकड़ में फैला हुआ है। और ये चालीस एकड़ में क्या था? ये रॉक गार्डन था और रोज गार्डन है तीस एकड़ में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉटनिकल गार्डन। बोटनी बॉटनिकल जो गार्डन है ये भी Chandigarh में है और इसकी स्थापना हुई थी 2002 में। और इसकी स्थापना किसने की थी? Lieutenant general J F R Yakub के द्वारा। और यहाँ पर जो है पचपन किस्म की औषधियाँ पाई जाती हैं और ये चालीस एकड़ में है। पंजाब विश्वविद्यालय Chandigarh की स्थापना हुई थी उन्नीस अठारह सॉरी अठारह सौ बयासी में। पंजाब विश्वविद्यालय Chandigarh की पुनः स्थापना हुई उन्नीस सौ छप्पन में। देखिए प्रथम बार इसकी स्थापना जो अठारह सौ बयासी में की गई थी। अब आप देख लो ये कितनी पुराना है ये जो विश्वविद्यालय है ये। और इसकी पुनर्स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ छप्पन में। और इसके पंजाब विश्वविद्यालय की पुनर्स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में और इसके संस्थापक सर छोटू राम हैं। प्रसिद्ध डियर पार्क यानी हिरण पार्क कहाँ पे है? Chandigarh में। अच्छा, Chandigarh को और क्या नाम से इसको जाना जाता है? Chandigarh को सिटी ब्यूटीफुल भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी एक बार HSSC ने पूछा हुआ है कि Chandigarh का अन्य नाम क्या है, तो वो क्या है? सिटी ब्यूटीफुल, आपको ध्यान में रखना है। जो ओपन हैंड स्मारक है, कैपिटल कॉम्प्लेक्स है, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ली कार्बूजिए के द्वारा। 2016 में यह स्मारक वर्ल्ड हेरिटेज की सूची में सम्मिलित किया गया। कौन सा? ओपन हैंड स्मारक। जो Chandigarh में ओपन हैंड स्मारक है उसको 2016 में, ये भी आपको याद रखना है कि कब किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज की सूची में, तो 2016 में किया गया था इसको। अब ये यहाँ के कुछ मुख्यालय संग्रहालय दिए गए हैं। ललित कला अकादमी का जो मुख्यालय है वो है Chandigarh में। गांधार शैली का संग्रहालय Chandigarh में है। कठपुतलियों का संग्रहालय Chandigarh में है। अंतर्राष्ट्रीय डॉल्स म्यूजियम जो है ये भी Chandigarh में है। पंजाब का सबसे पुराना अखबार द ट्रिब्यून ये कहाँ से प्रकाशित होता है? ये Chandigarh से होता है। अच्छा, Chandigarh में क्रिकेट स्टेडियम है, ये तो आप अगर मैच के शौकीन है तो आपको पता ही होगा। तो ये कहाँ पे है? सेक्टर सोलह में। और हॉटमेल कंपनी के संस्थापक जो है सबीर भाटिया, ये एक बिजनेसमैन है, इनका संबंध कहाँ से है? Chandigarh से है। और ये यहाँ की जो है फेमस पर्सनैलिटीज़ के बारे में इन्होंने बताया है कि एक तो सबीर भाटिया का संबंध Chandigarh से है, दूसरा नीरज भनोट का संबंध Chandigarh से है, क्रिकेटर युवराज सिंह, एथलेटिक मिल्खा सिंह, इन सब का संबंध कहाँ से है? Chandigarh से है। ठीक है। और प्रसिद्ध लॉन्ग हट खुदा अलीशेर की दरगाह कहाँ पे है? Chandigarh में है। देश का प्रथम धूम्रपान रहित शहर, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है यहाँ पे, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात हो जाती है कि सिर्फ हरियाणा ही नहीं पूरे भारत के लेवल पे है ये क्वेश्चन कि प्रथम धूम्रपान रहित शहर, तो वो कौन सा है? Chandigarh. और ये धूम्रपान रहित के साथ साथ ये पॉलीथीन मुक्त भी था। तो धूम्रपान मुक्त ये कब घोषित हुआ? ये डेट आपको याद रखनी है। धूम्रपान मुक्त हुआ 15 जुलाई 2007 को। और ये पॉलीथीन मुक्त कब हुआ? पॉलीथीन मुक्त हुआ 2 अक्टूबर 2008 को। यानी 2007 को पहले ये धूम्रपान मुक्त हुआ और 2007 में नेक्स्ट ईयर ही ये पॉलीथीन मुक्त हुआ। ठीक है। Chandigarh देश के किस प्रधानमंत्री के सपनों का शहर था? तो ये था लाल बहादुर सॉरी जवाहरलाल नेहरू के सपनों का शहर, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। ठीक है, ये उनके सपनों का शहर था। और हरियाणा का एक और पूछा जाता है कि फरीदाबाद किसके सपनों का शहर था? तो वो था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर। ठीक है, और कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड का गठन किसने किया था? तो वो किया था जो भारत के पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री से थे श्री गुलजारी लाल नंदा, उनके द्वारा किया गया था। क्योंकि वो एक बार बंसीलाल जी के साथ कुरुक्षेत्र आए थे, तब उन्होंने देखा था कि ये इतनी ऐतिहासिक भूमि है, यहाँ की संस्कृति इतनी पुरानी है कुरुक्षेत्र की, तो उन्हों उन्होंने देखा कि वहाँ की हालत बहुत खस्ता है, तो उसके लिए उन्होंने एक विकास बोर्ड का जो है गठन किया था श्री गुलजारी लाल नंदा जी ने। तो देखिए ये क्वेश्चन ये सभी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, Chandigarh का प्रशासक संविधान की किस धारा के तहत कार्य करता है? टू थ्री नाइन। ये भी आपको बिल्कुल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ये भी, क्योंकि धारा एक्ट वगैरह से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं काफ़ी। तो किस धारा के तहत कार्य करता है Chandigarh का जो प्रशासक होता है वो टू थर्टी नाइन। ठीक है, Chandigarh का ग्रीष्मकालीन तापमान थर्टी फाइव से फोर्टी डिग्री सेल्सियस है और शीतकालीन तापमान सात से पंद्रह डिग्री सेल्सियस है। Chandigarh के पूर्व में स्थित है हरियाणा। पूर्व में कौन स्थित है? हरियाणा। और हरियाणा का सिर्फ एक जिला Chandigarh को टच करता है, पंचकूला जिला है जो। और Chandigarh के पूर्व में हरियाणा हो गया तो उत्तर, पश्चिम और दक्षिण में जो है पंजाब, यानी कि जो Chandigarh है उसको तीनों ओर से पंजाब से घिरा हुआ है। वो सिर्फ पूर्व का जो उसका एरिया है वो हरियाणा को टच होता है, पंचकूला को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chandigarh को पंजाब को देने की पेशकश कब की गई थी? ये क्वेश्चन भी एक बार HSSC ने पूछा हुआ है और हो सकता है भाई फिर से रिपीट हो जाए। तो कब की गई थी? उनतीस जनवरी 1970 को। और देश का केंद्रीय वैज्ञानिक उपकरण संगठन ये कहाँ पे है? Chandigarh में है। और Chandigarh पुलिस का जो नया डीजीपी है वो कौन है? वो है संजय बेनीवाल। संजय बेनीवाल क्या हो गए? डीजीपी हो गए। और प्रशासक क्या कौन है? प्रशासक है वीपी सिंह बदनौर। ये हम कर चुके हैं पहले ही प्रशासक वाला, दोनों आपको याद रखने कि वीपी सिंह बदनौर जो है वो प्रशासक हैं और पुलिस, Chandigarh पुलिस का जो नया डीजीपी है वो है संजय बेनीवाल।
तो फ्रेंड्स ये था आज हमारा का हमारा जो है HSSC के लिए एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक। और Chandigarh के बारे में एक दो बात मैं और आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है एक अप्रैल को मूर्ख सम्मेलन मनाया जाता है, जो कि बहुत ही पॉपुलर है यहाँ के लोगों के लिए और इस शहर को एक खास भी बनाता है ये एक तरह से, ठीक है। कौन सा सम्मेलन? मूर्ख सम्मेलन। कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को, क्योंकि एक अप्रैल मूर्ख दिवस ही होता है, आपको पता होगा। तो मूर्ख दिवस जो है ये यहाँ पर मनाया जाता है। और Chandigarh अगर आपको ये पूछ ले कि ए, किन पहाड़ियों की पृष्ठभूमि में है, ऑप्शन में आपको मिल जाए अरावली है, शिवालिक है या सी डी एनी वन कुछ भी है, तो ये हो जाएगा जो शिवालिक की पहाड़ियाँ हैं उनकी पृष्ठभूमि में जो है ये बसा हुआ है, ठीक है। और इसको क्या कहते हैं? इसको सिटी ब्यूटीफुल भी कहते हैं। तो ठीक है बच्चों, ये थे आज हमारे हमारे Chandigarh के बारे में एक छोटा सा टॉपिक था ये जो हमने कवर किया है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सब आपको याद रखने हैं और ऐसी ही वीडियोस के लिए HSSC के एग्ज़ाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करना, ठीक है। देखने के लिए धन्यवाद।